खजाने की खोज, एक पुराने भारतीय मंदिर का रहस्य। भूमिका, एक गुमनाम और रहस्यमय भूतपूर्व मंदिर ने जिंदगी में नए खोजी को बुलाया। इस रहस्यमय और अत्यंत पवित्र स्थल में छुपे हुए खजाने का पता लगाने की कहानी में हमारा प्रमुख पात्र मिस्टर कल्वो एक अनुभवी खोजी हैं। मिस्टर कल्वो को इस खतरनाक और रहस्यमय मिशन को पूरा करने के लिए नियुक्त किया गया था, जो इसे सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचा सकता है। खजाने की खोज, एक पुराने भारतीय मंदिर का रहस्य। अध्याय 1, मिस्टर कल्वो का परिचय। मिस्टर कल्वो एक उदार और अनुभवी खोजी, विश्वभर में अपनी काबिलियतों के लिए मशहूर थे। उनकी चेहरे पर छिपे रहस्य और आत्मविश्वास के साथ वह इस मिशन के लिए तैयार थे। मिस्टर कल्वो की आंखों में एक अनबुझा हुआ उत्साह था, जो उन्हें रहस्यों की खोज में मदद करता था। मिस्टर कल्वो को इस मिशन के बारे में सुना था जब वह अपने लंदन के ऑफिस में बैठे थे। एक पुराने शास्त्र ग्रंथ में छुपे हुए सुरागों के बारे में जानकर उन्हें यह विश्वास हुआ कि एक बड़ा और पौराणिक खजाना एक पुराने भारतीय मंदिर में छुपा हुआ है। अपनी खोज में उन्होंने भूमि का स्कैन किया और जमीन के नीचे दरवाजे की खोज की। उन्होंने एक पुराने मंदिर को खोजा जो लकड़ी के पुराने द्वारों और पत्थरों से घिरा हुआ था। मिस्टर कल्वो ने तत्पश्चात एक सम्मानीय स्थानीय सर्वेक्षणकर्ता से मिलकर मंदिर की मानचित्रण करवाया और तत्काल अपनी टीम को तैयार करने का निर्णय लिया। अध्याय 2, खोज का आरंभ। खोज की शुरुआत करने के बाद मिस्टर कल्वो ने एक विशेषज्ञ टीम को बुलाया जिसमें इतिहासकार, खगोलज्ञ और तकनीकी विशेषज्ञ शामिल थे। टीम ने मंदिर के पास एक अस्पताल का कैंप स्थापित किया, जिससे उन्हें अगर आवश्यक होता तो सहारा मिल सकता था। पहले हफ्ते में ही उन्होंने मंदिर के पास कई सुराग पाए जो खजाने की स्थिति की संकेत दे रहे थे। एक पुराने गुप्त शैली के शिलालेख में एक विशेष स्तुति आई जो कहती थी, जो भी इस मंदिर के गहराइयों में द्रव्य खोजेगा वह असली धन का खोज करता होगा। मिस्टर कल्वो ने इस बड़े समीक्षण के बाद निर्णय लिया कि वह मंदिर के भीतर के अंधेरे कोने की ओर बढ़ेंगे। उन्होंने अपनी टीम के साथ मंदिर के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ते हुए महसूस किया कि एक अजीब सी ऊर्जा उनको खींच रही है। अध्याय 3, रहस्यमय मंदिर की गहराइयों में मंदिर के अंदर बढ़ते ही टीम ने आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करते हुए रहस्यमय और अजीब माहौल का सामना किया। अचानक हवा में अजीब सी गंध फैल गई और वे आगे बढ़ते हुए महसूस करने लगे कि इस स्थान की महिमा और विशेषता कुछ अद्वितीय है। एक छोटी सी कमर में पहुंचते ही उन्होंने एक बड़े सांप्रदायिक चरण पत्थरों के बीच बनी गुप्त दर्पणों की एक वृष्टि को देखा।
इन दर्पणों में छुपे हुए छवियां और लेख उन्हें बताते थे कि यह स्थान एक समय भगवानों के साथ यात्रा करने वाले लोगों का सम्मान करता था। मिस्टर कल्वो ने टीम को अगले कमरे में बढ़ने के लिए कहा और जब वे वहां पहुंचे तो उन्हें एक बड़ी सी बर्तन की चट्टान दिखाई दी। चट्टान के ऊपर बैठे हुए एक सोने के सिक्के की राशि उनकी नजरों में पड़ी। अध्याय 4, सोने का सिक्का और रहस्य। बर्तन के पास पहुंचते ही मिस्टर कल्वो ने उसे हटाकर उसकी गहराइयों में झांकने का प्रयास किया। चट्टान के बाहर निकलते ही उनकी आंखों में चमक उजागर हो गई जब उन्होंने वहां एक सोने के सिक्के का समृद्धि देखा। यह कैसे हो सकता है? मिस्टर कल्वो ने अपनी टीम से पूछा, जिनकी भी आंखों में हैरानी और आश्चर्य था। वे न सिर्फ सोने के सिक्के देख रहे थे, बल्कि उनके साथ विशेष आकृतियों और लेख भी थे जो इसे एक अद्वितीय रूप से बनाते थे। मिस्टर कल्वो ने बर्तन को अपने साथ ले जाने का निर्णय किया और टीम ने उसे सुरक्षित रूप से बाहर निकाला। इसके बाद उन्होंने बातचीत करने का निर्णय लिया ताकि वे इस रहस्यमय खजाने के बारे में और ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकें। अध्याय 5, रहस्य और पुरातात्विक ज्ञान। टीम ने एक अलग कमरे में जाकर बैठा और उन्होंने बर्तन को मंदिर के अंधेरे कोने में रखा। मिस्टर कल्वो ने शुरुआत की, यह सोने का सिक्का किसी सामान्य खजाने का हिस्सा नहीं है। इसमें कुछ अद्वितीय बातें हैं और हमें इसका मतलब निकालना होगा। टीम ने सिक्के को माध्यम से पूरी तरह से स्कैन किया और उसमें छुपी बातों का पता लगाने का प्रयास किया। वे जियोलॉजी, ऐतिहासिक और पुरातात्विक ज्ञान के साथ युक्त थे, लेकिन इस सोने के सिक्के की आकृति और लेख से उन्हें सोने की इस सृष्टि का सामंजस्य नहीं बना। हमें इस सिक्के को किसी और स्तंभ या स्थान से जोड़ देने की कोशिश करनी चाहिए, कहा एक ऐतिहासिक विशेषज्ञ ने। शायद यह किसी विशेष जगह की पहचान कर सकता है जो हमें इस रहस्यमय मंदिर के और करीब ले जा सकती है। अध्याय 6, अद्भुत पुरातात्विक खोज। टीम ने रातों रात अद्भुत पुरातात्विक जगहों की खोज की, लेकिन सोने के सिक्के का कोई अत्यंत सामंजस्यपूर्ण संबंध नहीं मिला। तब एक दिन जब वे एक पुराने बाजार में चले गए, एक पुरातात्विक वस्त्र दुकान में उन्हें एक विचित्र सिक्का दिखा। सिक्के का आकार और उसमें छुपी कुछ लेखन से उन्होंने सोने के सिक्के के साथ बहुत अद्वितीयता की संभावना महसूस की। उन्होंने सिक्के को खरीदकर उसे अपनी टीम के साथ ले आए और उसका अध्ययन किया।
अध्याय 7 एक सुराग खोलता है। सिक्के की विशेष आकृति और उसमें छुपी लेखन ने एक सुराग खोला। टीम ने खुशी के साथ देखा कि सोने का सिक्का उस पुरातात्विक स्थल के स्थान का संकेत कर रहा था जिसे वे खोज रहे थे। मिस्टर कल्वो ने त्वरितता से टीम को संग्रह करके मंदिर की ओर बढ़ने का निर्णय लिया। सभी ने मंदिर की मुख्य संरचना की ओर बढ़ते हुए महसूस किया कि वे एक नए सिक्के के साथ वही स्थान पहुंच गए थे जो सोने के सिक्के ने दिखाया था। अध्याय 8 सोने का खजाना। मिस्टर कल्वो ने धीरे धीरे और होशियारी से मंदिर की गहराइयों में बढ़ते हुए एक छोटे से कमरे में पहुंचे जहां वे देखते हैं कि सोने का सिक्का एक विशाल संग्रहणी में रखा हुआ है। संग्रहणी के अंदर वे एक अन्यमनस्कता से भरी रख के साथ सोने के सिक्कों, मूर्तियों और अन्य प्राचीन आभूषणों से घिरे हुए हैं।
Free music for videos and media projects.
मिस्टर कल्वो की आंखों में आंसू थे जब उन्होंने इस अद्वितीय खजाने की गहराइयों में छुपी धारों को देखा। यह वाकई मेरी सबसे बड़ी खोज है, मिस्टर कल्वो ने कहा, और उनकी टीम ने उनके साथ मिलकर इस अद्वितीय खजाने का आनंद लिया। अध्याय 9 समापन। मिस्टर कल्वो ने खोजी हुई खजाने को संरक्षित करने के लिए स्थानीय सरकार से सहमति प्राप्त की और मंदिर के प्रति अपनी सजगता और आदर का प्रकटीकरण किया।
Tune Pocket.
इस खोज ने न केवल उन्हें धन से भरी रूप से लाभान्वित किया, बल्कि इसने उन्हें भारतीय इतिहास, संस्कृति और धार्मिकता के प्रति भी नए दृष्टिकोण प्रदान किया। मिस्टर कल्वो और उनकी टीम की इस अद्वितीय खोज ने सबको यह सिखाया कि कभी-कभी अज्ञात क्षेत्रों में ही सबसे बड़े रहस्य और खजाने छुपे होते हैं। इस कहानी से हमें यह भी सीखने को मिलता है कि जब हम साहस और सही दिशा में प्रयासरत रहते हैं
Unlimited royalty free music.
तो हम किसी भी रहस्य को हल कर सकते हैं, चाहे वह कितना भी पुराना और गहरा क्यों ना हो।